बिसमिल्लाहिरर्णानिर्रहीम आज हम बात करेंगे प्रोटेक्टिंग ग्रॉप्स इन और्गैनिक सेंथिसिस के उपर कि हम जो है वो किस तरह ग्रूप को जो है किसी स्पेसिफ़ट ग्रॉप को जैब वो प्रोटेक्ट करवा सकते हैं ठीक है तो हम इंशालला इसमें प्रोटेक्टिंग ग्रॉप्स फोर अल्कोहल देखेंगे एल्डी हाइड देखेंगे आयन कार्बॉक्स लीकिशब देखेंगे तो सबसे पहले हम स्टार्ड करते हैं वन देर आ टू फंक्शनल ग्रॉप्स अफ अन एक्वल एक्टिविटी विदिन आ मालीकूल दमोर एक्टिव ग्रॉप कैन बी मेड तू रियक्ट अलों बट इट में नॉट बी पॉसिबल तो रियक्ट दर लेस रियक्टिव फंक्श ग्रॉप मुझूद हैं जिन में एक हाईली रियक्टिव है और एक क्या है लेस रियक्टिव है तो अंडर्स्टूड बात है कि वहां पर जो हाईली रियक्टिव ग्रॉप होगा वो क्या करेगा असानी से रियक्शन करेगा और दूसरा ग्रॉप जो है वो क्या हो जाएगा और अन्रेक्टिव रह जाएगा second point इसका जी है a group the use of which makes possible to react less reactive functional group selectively in presence of more reactive groups is known as protecting group इसका मतलब यह है कि हमने उस group को एक ऐसे group में convert कर दिया है by addition of, by substitution of, by introduction of some other atom or group of atoms कि उसको क्या बना दिया है less reactive बना दिया है जब वो less reactive बन जाएगा तो जो second group होगा जो highly reactive है वो क्या करेगा वो वहां पर उसके साथ reaction perform कर देगा अब बहुत simple सी बात है यहां पर कि अगर हमारे पास benzene के ओपर दो alcohol group मौझूद है OH और AOH और और तो पारा डिरक्टिंग है दोनों और तो पारा बेंज benzene के ओपर जो है वो मौझूद है अब हमने क्या करना है हम चाहते हैं कि इसकी और तो पोजिशन वाला गृप जो है वो react कर चाहर और पारा पोजिशन वाला रेक्ट ना करे ठीक है या हमारी product जो है वो सेंथिसाई जो हो रही है वो orthoposition वाले OH गृूप से हो रही है लेकिन पैरा वाले से नहीं हो रही है तो हमने पैरा वाले को चुंके वो भी OH गृूप है तो इस वज़ासे इसको हम इसके ओपर कोई ऐसे atom या group of atom जो है वो लियाते हैं जो इसको क् रेक्टी बना देते हैं तो इसका मतलब यह है कि किसी organic reactions के अंदर हम अपनी interest के लिहाज से अपनी desired product के लिहाज से हम organic reaction को क्या कर सकते हैं control कर सकते हैं third group yeah protecting group blocks the reactivity of functional group by converting it into a different group which is inert to the conditions of some reactions that is to be carried out as part as of synthetic route तो वही बात वो कर रहा है कि हम क्या करते हैं कि उसकी reactivity को जो है वो बॉलाग कर देते हैं तो जो conditions फिर apply की जाएंगी जो OH group के लिए for example अगर हम चाहते हैं कि इसके starification हो जाए तो हम ACD conditions provide करेंगे लेकिन दो groups मुझूद हैं पैरा पोजिशन वाला हमने block कर दिया है और तो पोजिशन वाला जो है वो भी मुझूद है तो जब हम ACD conditions provide करेंगे तो पैरा वाला जो है वो उस conditions के अंदर reactive नहीं होगा तो बात वही फिर से है कि हम जो है वो और्गैनिक synthesis के अंदर अपनी मरजी की group जो है उसको react करवा सकते हैं अपनी desired product जो है वो हासल कर सकते हैं तो ये एक बहुत ही अच्छा concept है कि जिसकी वजह से हम अगर हमारे पास दो similar group मुझूद है और हम उन में दोनों में से किसी एक का reaction करवाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे कि दूसरे group के ऊपर जो है वो group of items जो है वो ले आएंगे ताके वो जो है वो किसी और के साथ reaction शो ना कर सके और वो हो इनाइड हो जाए है choosing a suitable protecting groups when we choosing a suitable protecting group the falling feature must be considered तो सबसे पहले क्या होना चाहिए cheap होना चाहिए commercially available होना चाहिए simple to put in high yield बहुत ही बहुत ही असान वे हो सका reaction का stable to reaction conditions और जो reaction conditions और बाद में apply की जाएगी उनके लिए क्या होना चाहिए stable होना चाहिए ताके वो reaction ना कर सके easy to remove in high yield और उसको असानी से क्या किया जा सके remove किया जा सके तो basically है हम जो है वो protecting gross पढ़ेंगे के इसके लिए alcohol के लिए पढ़ेंगे aldehydes के लिए पढ़ेंगे और carboxylic acid के लिए पढ़ेंगे और साथ में amines के लिए पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं protection of alcohol principle of protection of alcohol by putting a bulky protecting group on a hydroxyl oxygen which can sterically prevent it from competing effectively for electrophiles वो कहता है कि हम क्या करते हैं oxygen के ये वाला जो oxygen है hydroxyl group का इसके उपर कोई bulky group ले आते हैं जिसकी वज़ा से फिर वो अलेक्टोफाइल के लिए reactive नहीं होगा यानि कि अलेक्टोफाइल उसके उपर attack नहीं कर पाएगा उसकी मिसाल क्या है कहता है कि tertiary phenyl ठीक है carbon जो है या tertiary phenyl halide जो है वो हम जो है वो इसके उपर ले आएंगे यानि कि ये carbon है इसके उपर तीन phenyl group पर टायचा और साथ में कलोरीन है तो ये जो है ये एक bulky group है ठीक है तो जब हम इसके साथ reaction करवाएंगे तो ये electrophile के लिए क्या करेगा steric hindrance कास कर देगा और उसके साथ reaction होने नहीं देगा हम क्या करते हैं उसको स्टेबलाइज कर सकते हैं कैसे स्टेबलाइज करेंगे कि हम कोई ऐसा group ले आएंगे जो इस oxygen के लॉन पेर के साथ क्या कर सके conjugation जो है वो कर सके तो उसमें सबसे पहले क्या है तर्शी वी टाइल जो है वो की टोन है उसमें हम देख सकते हैं कि यह हमारे पास जो है वो function group है sorry protecting group है इसने आके इसके साथ क्या किया है बांड बना लिया है अब इसका जो पाई बांड है और इसके लॉन पेर जो है हो क्या कर सकते हैं दूसरे के साथ localization कर सकते हैं यानि कि यह लॉन पेर यहां पर shift होगा तो पाई बांड जो है वो resonate करके ऊपर चला जाएगा तो इस तरह से उसको क्या किया जाता है stable भी बनाया जा सकता है अब हम बात करेंगे protecting group for alcohol कितनी किसम की होते हैं सबसे पहले acetyl है और kettles as protecting group है फिर ether as a protecting groups है और फिर ester as a protecting group है तो अगर हम देखें तो इसमें सबसे पहले जो है वह हम बात कर लेते हैं acetyl की ठीक है या kettles की as a protecting group for alcohol acetyl or kettles not only serve as a useful protecting group for aldehydes and ketones but they also find wide spread use in the protection of alcohol इसका मतलब यह है कि यही acetyl जो है यह aldehyde or ketone की protection के लिए भी use होते हैं और यही acetyl or kettles जो है यह का करते हैं alcohol की protection के लिए भी use होते हैं commonly used kettles include यह जी tetrahydro pyranil tetrahydro pyranil derivatives या methoxy methoxy ethoxy methyl methoxy ethoxy methyl derivatives हैं या फिर methoxy methyl derivatives हैं acetyl kettles are simply removed by treatment with the aqueous acid इसका मतलब यह है कि जितने भी acetyl or ketles हैं इनको असानी से remove किया जाता है जैसे ही हम उनको acetic conditions donate करते हैं तो वो क्या कर जाते हैं जो protecting group है वो reaction के बाद remove हो जाएंगे for example यह हमारे पास एक reaction है ठीक है तो हमने क्या कि यह alcohol का reaction जो है यह एक furane के साथ जो है वो हम करवाने जा रहे हैं तो यह इसकी protection करवा देगा यह देखेंगे यह oxygen के साथ यह आकर बन गया यह acetyl बन गया ठीक है जैसे ही हम इसको क्या करेंगे acety conditions प्रवाइड करेंगे तो यह दोबारा फिर convert हो जाए कि इसके अंदर alcohol के अंदर अब यह mechanism है mechanism में क्या है कि पाई बन जब hydrogen पे attack करेगा चोकि acety conditions है ठीक है तो जब पाई बन attack करेगा तो यह पर यहां पर shift हो जाएगा oxygen wave कौन सा charge आजएगा positive charge जाएगा ठीक है फिर उसके बाद क्या होगा कि यह हमारे पास जो है यह बाउंड जो है oxygen के ओपर shift होगा तो इस वाली carbon की जो valency है वो क्या जाएगी three हो जाएगी इसलिए इस पर positive charge जाएगा और alcohol जो है उसका oxygen करेगा और हमारे पास इस तरह से alcoholic group को क्या कर लिया जाएगा protect कर लिया जाएगा अगर हम इसको दुबाड़ा वापस लिजाने चाहते तो क्या करेंगे सिर्फ ACD conditions provide करेंगे ठीक है तो यह फिर OH group से क्या हो जाएगा या हमारी alcoholic group से क्या हो जाएगा डीटेच हो जाएगा mechanism of deep protection ठीक है protection हमने देख ली किस तरह का mechanism होता है आज फिर next हम बात करेंगे कि deep protection क्या आती है वह ACD conditions provide की है ACD condition provide करने से क्या आता है oxygen equivalency 3 हो जाएगी यह bond यहां पर shift हो जाएगा तो यह जो है वो bond टूट के oxygen पर चला जाएगा इसको stabilize करने के लिए फिर उसी तरह से क्या करेंगे ACD conditions provide करेंगे ठीक है water की म्रूजगी में जो हमने वहां पर acid add किया तो वह क्या हो जाएगा वहां से निकल जाएगा और हमारे पास क्या बन जाएगा OH group जो है वो बन जाएगा यह हम simply यह कहते हैं OH group जो है वो यहां पर आकर attach हो जाएगा ठीक है और hydrogen जो है वो यहां से निकल जाएगा ether as a protecting group for alcohol अब हम बात करेंगे इसके mechanism की के ethers जो है वो क्यासे protect करते हैं alcohol को alcohol may be simple converted to ethers by nucleophilic attack on a suitable alkyl halide simple एक alkyl halide के तरह से वो क्या क्याता है जिस तरह nucleophilic substitution reaction होते हैं इसी तरह ethers के अंदर भी जाय हो जब हम alcohol के साहर रेक्शन करवाते हो तो एक simple reaction होता है जिसकी जिसके नतीजे में वो क्या हो जाता है protect हो जाता है ethers are stable to basic and mildly acic conditions ether जो होते हैं वो basic condition में stable होते हैं or mildly acetic conditions यानिके अगर हमारे पास pH less acidic solution तो वो stable रहेंगे they do not react with the oxidizing reducing agent and are inert to organometallic reagents ठीक है या oxidation के लिए reduction के लिए भी stabilize है ठीक है और organometallic compounds के लिए stabilize however this stability means that many others are not easily cleave to their parent alcohol under mild conditions इसका मतलब यह है कि हम जब हम इसकी protection कर लेते हैं तो हम mild conditions के अंदर जो है वो इसको deprotect नहीं कर सकते therefore only certain ethers which are easily cleaved under mild conditions are commonly used as a protecting group for alcohol तो हम फिर जो वो वाले ether use करेंगे जो mild conditions के अंदर भी क्या हो जाएं कि deprotect जो है वो detail जो है वो cleave carbon पर attack करेंगा colouring यहां से निकल जाएगा और यह protect हो गया ठीक है फिर उसके बाद हम क्या करेंगे simply इसको क्या करेंगे reduction करेंगे reduction करने के नतीजे में क्या होता है oxygen की उपर hydrogen आ जाएगा और यह जो है वो वहां से deprotect हो जाएगा और असानी से निकल जाएगा इससी तरह second example है tertiary butyl ethers which are readily hydrolyzed with the dilute acid यह tertiary butyl alcohol है हमारे पास यह ethers है हमारे पास ठीक है यहां पर यह वो alkyl group लगा हुआ है तो यह क्या करेंगा इसके साथ reaction करेंगा इसको जो है वो protect कर लिया जाएगा कैसे protect होगा कि यह यहां पर इसके साथ जो है वो इस पर attack करेंगा और यह वे इस निकल जाएगा oxygen इसके साथ detach हो जाएगी यानि कि यह oxygen का loan pair इस पर attack करेंगा तो यह water बन के निकल जाएगा ठीक है तो चुकि अब यह ether बन चुकर जाएगा और इसके उपर hydroxyl group आ जाएगा तो हम आसाने से को de-protect कर सकते हैं ट्राइफिनाइल methyl group is the most important for the protection of one alcoholic group ट्राइफिनाइल methyl ट्राइफिनाइल methyl जो है उसके साथ कलोरिन भी लगी हुई है ठीक है चुकि ट्राइफिनाइल मिथायल से उसकी जो वैलनसी है वो पूरी नहीं हो रहे है ठीक है तो हम क्या करेंगे उसी तरह से simple carbon के उपर attack होगा colorine यहां से निकल जाएगी जब colorine यहां से निकल जाएगी तो हम क्या करेंगे इसकी de-protection जो है वो असानी से कर सकते हैं ठीक है simply क्या करेंगे हम इसको peridine जो है वो क्या करेंगे provide करेंगे peridine provide करने के बाद हम इसको थोड़ी सी acd conditions साथ जित जो है वो दे देंगे acd conditions देने से क्या होगा यह h बन जाएगा और यह methyl coloride के अंदर shift हो जाएगा ठीक हो गया तो इसका मतलब यह है कि mostly जो है वो deprotection जो हो रही है वो यहाँ पर acd conditions को जो है वो favor कर रही है trimethyl celyl ethers as a protecting group सबसे पहले तो यह बात confirm कर ली जाएगा देखे बेटा ether दो किसम के होते हैं एक ether है जो oxygen की मुझूदगी में यानि कि दोनों साइडों पर क्या हो alkyl group और दर्मियान में क्या हो oxygen हो तो इसे क्या कहते है oxygen ethers कहते हैं ठीक है लेकिन अगर यहाँ पर जो है वो silicon आ जाए दर्मियान के अंदर दोनों साइडों पर alkyl groups हो और दर्मियान में क्या हो साथ silicon भी आ जाए ठीक है तो इसे क्या रा से simple क्या होगा कि यह silicone पे टैक करेगा Kalourine यहां से निकल जाए तो deep protection क्या होगी simply acid conditions गेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगी इसकी deep protection हो जाएगी यह इसका mechanism भी बताया गया है कि fluoride जिए हुँ silicone पे टैक करेगा ठीक है और हमारे पास क्या बन जाएगी ACID conditions हैं वो बन जाएंगे ये दोनों conditions हैं ये देखें ये हमारे पास Trimethyl, Celile, Ether हैं इसके हमने Deprotection करनी है तो अगर ACID परवाइड करेंगे तो ये इस तरह से जो है वो इसके सारे एक्षिन करेगा OH वाटर जो है वो इसके उपर टैक करेगा और ये यहां पर शिफ्ट हो जाएगा ठीक है और ये हमारे पास क्या बन जाएगी अलकोहल बन जाएग और हमारे पास जो protecting रहे है वो क्या गर हो जाएगा असानी से detach हो जाएगा Ether as a protecting group for alcohol, sorry, ester as a protecting group for alcohols तो next हम बात करने जाने कि किस तरह esters जो है वो क्या करता हैं इसको protect करते हैं तो सबसे पहले है formate ester, formate निकले है formic acid से, ठीक है? तो formate ester जो है वो उस तरह से बनेगा कि एक साइड पर जो है वो formic acid होगा और साथ में alcohol जब आकर reaction करेगे तो वो formate ester बनाता है ये देखें ये formic acid है और ये alcohol है तो इन्होंने क्या बना दिया? एक ester बना दिया होगा क्या कि हम simply formic acid लेकर आएंगे तो ये ester बना देंगे और हमारे पास इसका ये फाइदा होगा कि ये जो OH गूरूप है ये क्या हो जाएगा? प्रोटेक्ट हो जाएगा ठीक है? दूसरा क्या है? कि हम लेकर आते हैं acetic formic anhydride, acetic formic anhydride ये देखें यहां पर alkyl का रूप लगा है या निके methyl गूरूप है तो ये acetic है, यहां पर H है तो ये क्या है? फार्मिक है तो ये दोनों आपस में मिलते हैं और क्या बनाते हैं? फार्मिक anhydride बनाते हैं और जब इसका reaction इस alcohol के साथ होता है तो हमारे पास क्या बनता है? एस्टर बन जाता है और ये इसकी पिरिडीन की मुझोद्गी मोत है दोनों की protection जो है डी protection जो है वह असानी से की जा सकती है ठीक है एथर जो हम परवाइड करेंगे और साथ में थोड़ी सी basic conditions परवाइड करेंगे तो base की मुझोद्गी में हमने पढ़ा है कि एस्टेरिफिकेशन या डी स्टेरिफिकेशन जो है वह हो जाती है कि एस्टेर जो है वह अपने जो रियक्टिंग मेटिरियल जा उसके अंदर क्या हो जाता है कनवर्ट हो जाता है ठीक है शीटेट एसटर, ठीक है ऐसएटए एसटर तो वही बात है कि यह हमारे पास एसटेट है इसका अलकॉल के साथ रेक्शन होगा इन दा प्राजन्स ऑफ पिरिडीन तो यहां से क्या होगा कि इस जो है वो आच जो है वो निकल जाएगा यह हमारे पास क्या बन जाएगा? एसीतीट एस्टर बन जाएगा. इसी तरह से हम दो तरह से जो है, वो इसका रेक्शन करवा सकते हैं, या तो एसीटीट इथर ले ले ले, यह भी एक इथर है, क्योंकि दोनों साइड़ों पर क्या है, से क्लॉरायद से बहुत होगा कि सिंपल यह कार्बन पर टैक्ट करेगा और दिया निकल जाएगा इसको और सकते हैं यह एक्षिन के दारी लेकिन रेक्ष्टन के बाद उसको क्या कर लेना है डी-PROumn कर लेना है ट्राइक कलोर Examples खीक है तो ट्राइक लोर्य आ Easy Türkiye रो इसीपर juQu soon Łagoda क्या होता है यह में लज्गी तो खीक है तो होगा क्या कि यहां पर उसी तरह से सिंपल इसके क्या होगी प्रोटेक्षन हो जाएगी वह गुरूप जो है वो किस पर टैग करेगा वो आकर इस कार्बन पर टैग करेगा और कलोरिन यहां से निकल जाएगा तो यह हमारे पास एक ऐस्टर बन जाएगा ठीक है और इसकी डिप रोटेक्षन जो है वह बेसिक तो जितने भी एस्टर ग्रूप हैं उनकी डी प्रोटेक्टिंग ग्रूप उनके लिए बहुत ही सिंपल सिलाइल इथर यह जो भी है तो उनके लिए बहुत ही नॉर्मल बात है कि हम उनके के लिए स्लाइटली या माइल्ड एस्टी कंडिशन लेकर आते हैं तो वो क्या हो जाते हैं डी प्रोटेक्ट हो जाते हैं इसी तरह से यह और एक और बात यहाँ पर मैकनिजम आपसे नहीं पूछा जाएगा यहाँ पर है वो आप से सिर्फ और सिर्फ यह पूछा जाएगा कि आप इसको इसके साथ जो है वो प्रोटेक्ट करवाएं और उसकी कंडिशन क्या होनी चाहिए ठीक है और यह ग्रुप आपको दिया गया है आप इसको इसके साथ जो है वो प्रोटेक्ट करवाएं और इसके कंडिश sub audiobook side जो है वह स्के वह हो ही ऊसी तरह से basic जो हब मैं मुसमे आइड करेंगे और उसकी क्या हो जाएगी definite protection हो जाएगे अब यहां तक तो हमने पढ़ा है कि अगर हमारे पास एक अलकोहली ग्रूप है तो हम उसको क्या कर सकते हैं प्रोटेक्ट कर सकते हैं लेकिन अगर हमारे पास डाइ ओल्स हैं यानि कि दो अलकोहली ग्रूप से हैं और दोनों को प्रोटेक्ट करवाना है तो उसके लिए दो पॉस्रीज़्टयो मेरे सकती है। तो यहांनि कि OH group जो है वो वन पोजीशन पे और टू पे भी हो सकता है, OH group जो है वो वन पोजीशन पे और थ्री पोजीशन पे भी पॉसीबल है. तो सबसे पहले हम कहते हैं, CYS-1,2-Diols and CYS-1,3-Diols can be protected as cyclic acetylene kettles. डाइ ऑग्जालेंज एंड डाइ ऑग्जेंस और cyclic ortho esters that are cleaved by acetic hydrolysis or as a cyclic esters. एक्जांपल है, carbonates that are cleaved by the basic hydrolysis. तो वो कहता है कि हम जो हआ वो बेक्टारी डाई ओज जितनी भी या तो एसीट और सकेंदर कन वाते हो जाएंगी और नो उनकि निखर आब अपडया सब्सक्राइ्न वाक शुळस यृज और सुकली जफ़ास के नहें आब करणिडर जा Creating तो इसको क्या किया है अपना प्रोटेक्टिंग ग्रॉप जो गोँ एड़ किया है उसने इसको क्या किया है कि यह देखे, इन दोनों के साथ क्या करेगा, एसे iacetal के तौर पर जो है, वह एड़ करेगा और यह हमारे पास क्या बन जाएगा, iacetal बन जाएगा, one, two, acetumide formation is usually favored over one, three, acetumide, that's cleavage, क्या mild, aqueous acid conditions हैं, simply आप क्या करोगे, इसे थोड़ी सी little bit jayいacetic conditions दोगे, तो यह क्या हो जाएगा इसकी डिप्रोटक्शन हो जाएगी। उसके बदा साइकलो अलकाइली डीन एसीटेल्स ठीक है। उसमें क्या होता है कि हमारे पास यह अलकोहली ग्रॉप्स मुझूद है। ठीक है। इसको प्रवाइड करते हैं एसी तरह से यह क्या हमारे पास बन जाएगा एसीटेल्स बन जाएगा दोनों कंडिशन्स के अंदर दोनों पॉसिबिलिटीज हैं। तो बेसिकली हम जो है वो किटोन प्रवाइड करते हैं जो के दो ओएच ग्रॉप को क्या कर देती है प्रोटेक करती है और हमारे पास final result का आता है? Acetal बनाता है, ठीक है और इसको जो है वो हम असानी से क्लिव कर सकते हैं जैसे ही हम क्या करेंगे उसकी ACD conditions लेकर आएंगे तो ACD conditions जै क्या होगा? यह OH गूरूप जो है, यह OH को है यह OH को पकड़ लेगा इसी तरह से यह भी OH को पकड़ ठीक है और हमारे पास जो है वह फाईनली जो है वो दुबारा दी पर्टक्षन होने के बाद यह esh और यह है बन जाएगा तो जितने भी acetyl और Angel have इनको क्या कर सकते हैं असानी सा अक्लिव कर सकते हैं अंडर Mild Acidic Condplaces उसके बाद है Benzylidane Acetyls तो हम इसको क्या करेंगे बैकवर्ड जह है वो माइड इसडी कंडिशन के इंदर एसिटल बनाएगा एसिटल अगर हम डी प्रोटक्ट करना चाहते हैं तो हम इसको क्या करेंगे बैकवर्ड जो है वो मायर्ड इसडी कंडिशन से क्या होगा यह भी एच पकड़ लेगा यह भी एच पकड़ लेगा ठीक है और यह जो प्रोटक्टिंग रॉप है वो यहां से रेमूव कर दिया जाएगा साइकलिक और्थो ऐस्टर जाएंगे अब यहां पर एस्टर एज प्रोट्टिंग ग्रूप के तो प्यार रहा है तो ऑस्टर हम लेकर आंगे वो इसके साथ क्या बनाएगा बॉर्ण बनाने के बाद हमारे पास क्या बचाएगा इसको हम दोनों तरीकें से acidic conditions के अंदर भी और basic conditions के अंदर भी जो है वो चुंकि एस्टर है इस वज़ा से acidic conditions के अंदर भी sterification शो कर देता है sorry desterification शो कर देता है और basic conditions के भी उसकी breakdown हो जाती है चीकर स्टरिफिकेशन फार cyclic carburets cyclic carburets में जो है हम यह देख सकते हैं कि हमारे पास simple जो है यह हमारे पास carbonyl group है basically carbonyl group जो है इसके साथ जो है वो अलकाल ग्रूप से लगे होते हैं या वो इस ग्रूप लगे होते हैं वो असानी से क्या करेंगे इसके साथ attach हो जाएंगे उसी तरह से हमारे पास carburets बन जाएंगे इसे carburets कहते हैं इसका मतलब यह है कि carbonl carbon के दोनों साइडों पर बलके तीनों साइडों पर तीन oxygen हों तो उसे क्या कहते हैं carburets कहते हैं यह acid conditions है acid conditions के अंदर इसको protect करेगा तो जब हम इसको वापस लेकर जाएंगे तो conditions क्या हो जाएंगे बेसिक हो जाएंगे base डालने से हम इसको क्या कर सकते हैं असानी से cleave कर सकते हैं तो यह था हमारा आज का जो lecture जिसमें हमने alcohol को डेटेल में देखा कि हम उसको alcohol को किस तरह से protect करेंगे next lecture में हम इंशाला देखेंगे protection of carbonyl group क्या है aldehydes और ketones की जो है protection करेंगे जो भी question होगा वा इंशाला को essence session में हम देख लेंगे पढ़ की आईएगा इसको देख की आईगा जो भी आपका question होगा वा इंशाला हम जो है वो physical lectures के अंदर उसको detail में देख लेंगे ठीक है अल्ला हाफिस